फ्रेंड Fitter Fighter चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैंने जो वीडियो बनाया है वो एग्जाम को ध्यान में रखते हुए बनाया है, क्योंकि चार सारे के सारे एग्जाम आ चुके हैं, उनकी डेट क्लियर हो चुकी है और कुछ एग्जाम तो आने वाले हैं। तो मैंने जो वीडियो बनाया है उसमें ये बनाया है कि एग्जाम से पहले हम क्या करें, क्या ना करें और एग्जाम देते समय क्या करें। तो आज हम बात करेंगे सबसे पहले एग्जाम से पहले क्या करें। तो जो हम एग्ज़ाम देने वाले हैं पाँच तारीख को या पाँच के आगे, तो उसके पहले ऐसे नहीं करना है कि जैसे मान लीजिए हमारा पाँच तारीख को पेपर है तो हम पाँच तारीख को सुबह पहुंच रहे हैं, ये हमें नहीं करना है। हमें चार तारीख को पहुंच जाना है और पहुंचने के बाद हमें सेंटर का पता करना है कि हमारा सेंटर जहां हम ठहर रहे हैं वहां से कितने दूर है, या हम वहां से जाएंगे तो कैसे जाएंगे, टैक्सी से जाएंगे या बस से जाएंगे, कैसे जाएंगे। ये सारी जानकारी हमें चार तारीख को या जिस दिन हमारा एग्जाम है उसके एक दिन पहले हमें करना है। दूसरी बात, हमें जैसे ही सेंटर की जानकारी कर ली है तो हमें उसके आसपास जहाँ पर भी हम क्वार्टर पे या रिश्तेदार या होटल में जहाँ कहीं भी हम रुक रहे हैं, जब हमने सेंटर को पता कर लिया है तो हमें अपने रूटीन के अनुसार जो रूटीन में हम पढ़ाई करते हैं हमें उसी रूटीन में पढ़ाई करनी है। जैसे हमारी आदत है कि हम ग्यारह बजे या साढ़े ग्यारह बजे या बारह बजे तक पढ़ाई करते हैं, तो हम उस दिन बारह बजे तक ही पढ़ाई करें और जो हमने शॉर्ट नोट्स बनाए हैं उसी शॉर्ट नोट्स से ही पढ़ें, क्योंकि कुछ बच्चे करते हैं उसी दिन पूरी रात पढ़ाई करते हैं, तो ये हमें नहीं करना है। हमें पूरी रात पढ़ाई नहीं करना, जो हमारे रूटीन में है हमें उतनी ही पढ़ाई करनी है, क्योंकि यदि हम उस दिन अपना रूटीन चेंज कर देंगे तो रूटीन चेंज करने से क्या होगा कि हमारे शरीर जो है अलग टाइप का हो जाएगा और हम बेचैनी महसूस करेंगे। तो यदि हम रोज़ डेली घर पर ग्यारह बजे तक पढ़ते हैं तो हम ग्यारह बजे तक ही पढ़ें और सुबह जितने बजे हमारा रूटीन है पाँच बजे, पाँच बजे जगें, अच्छे से तैयार होकर के फिर जो हमने कॉपी में या डायरी में शॉर्ट नोट्स बनाए हैं उनको पढ़ें और एग्जाम पर आधे घंटे पहले या जो हमारा रिपोर्टिंग टाइम है उसके पहले पहुंच जाएं, क्योंकि हमें हड़बड़ी में नहीं भागना है। हड़बड़ी में भागने से हम टेंशनाइज हो जाएंगे और हम क्वेश्चन आगे जो करने वाले हैं या सेंटर के अंदर जाके जो भी हम गोले भरने वाले हैं उसमें हम टेंशनाइज हो जाएंगे। तो हमें एक दिन पहले पहुँच जाना है, सेंटर का पता करना है, वाहन का हमें पता करना है किस तरीके से वाहन जाएंगे, कब चालू होंगे। ऐसा नहीं कि हम रुक गए और सेंटर पे हमें पहुंचना है जल्दी से, मान लीजिए साढ़े नौ बजे, वहाँ से दस बजे बस जा रही, अब आप घूम रहे हो, परेशान हो रहे हो, बस नहीं मिल रही, बस दस बजे आएगी, आपका रिपोर्टिंग टाइम साढ़े नौ बजे है, उल्टा सीधा पैसे दोगे, कहीं टैक्सी करोगे, कहीं कार करोगे। तो ये हमें पहले दिन ही पता कर लेना है, एक दिन पहले। अब हम दूसरे में बताते हैं कि क्या ना करें, हमें क्या नहीं करना है। हमने बता दिया है पिछले में भी कि हमें पूरी रात नहीं जगना है, पूरी रात में नहीं जगना, सुबह जगना है और शॉर्ट नोट्स हैं उससे पढ़ना है। रात में हमें बेफालतू का जो मोबाइल नहीं चलाना है, ऊट पटांग काम नहीं करना है, किसी से ज़्यादा बातचीत नहीं करना है कि बहुत अधिक बातचीत करोगे, मैं ऐसा कर सकता हूँ, मैं वैसा कर सकता हूँ, ये है वो है, ये सारी बातें नहीं करना। सुकून से जो आपकी टाइमिंग है उसमें सोना है, सुबह जागना है और अच्छे से तैयार होकर के जो भी रिवीजन है वो करें और रिपोर्टिंग टाइम के लिए जो हमने पहले दिन मालूम किया था उसी हिसाब से अपने वाहन के द्वारा या जो भी किराए का वाहन है उसके द्वारा सेंटर पर पहुंच जाएं। इसके बाद पेपर देते समय क्या करें, जो थर्ड पॉइंट है, तो पेपर देते समय आपको सबसे पहले वो क्वेश्चन अटेंड करने हैं जो क्वेश्चन आपको आते हैं श्योर श्योर। तो पहले हम श्योर श्योर एक राउंड में श्योर श्योर क्वेश्चन करेंगे, इसके बाद दूसरे राउंड में हम वो क्वेश्चन देखेंगे जो हमने अटेंड नहीं किए और उन क्वेश्चन में क्या करेंगे, उसके जो कीवर्ड्स रहते हैं, कीवर्ड्स का मतलब एक क्वेश्चन का मेन पॉइंट होता है। जैसे मान लीजिए मैं क्वेश्चन कह देता हूँ डायल टेस्ट इंडिकेटर के बारे में कोई क्वेश्चन आया, तो हम डायल टेस्ट इंडिकेटर के बारे में सोच विचारी करेंगे और जो भी हमें दिक्कत हो रही तो उसकी समथिंग समथिंग जो आंसर होगा हम वही आंसर लगाएंगे। तो इस तरीके से यदि हम पूरी प्लानिंग से काम करें तो हमें एग्जाम देने के पहले, एग्जाम देने के बाद कोई दिक्कत नहीं होगी और हम जरूर सफल होंगे। तो इसी तरीके से आप करें, पूरी जानकारी करें और हमारी तरफ से आपको good luck all my student, आप पास हो, सफल हो। आज के लिए इतना ही, ओके बाय बाय।